हेलो गाइस, आज के नए टॉपिक में देखने वाले हैं हम dns. तो dns क्या होता है उसके बारे में हम जानना चाहते हैं, तो मैं अभी स्टार्ट कर रहा हूँ। तो dns का लॉन्ग फॉर्म है domain name system, domain name server. ये एक अगर फॉर एग्जांपल की तौर पे अगर हम सोचेंगे तो एक तरह से एक फ़ोन बुक है ये। जैसे कि हमारे जो भी कुछ कॉन्टैक्ट्स होते हैं तो हम कभी कॉन्टैक्ट्स डायरेक्ट नंबर से सेव नहीं करते हैं, तो नाम से सेव करते हैं। अगर राजू, कोई राजू नाम का लड़का है, उसका नंबर अगर सेव करना है तो हम क्या करेंगे, राजू नाम से नंबर सेव करेंगे, या स्पेसिफिक हम नाम से, किसी भी नाम से हम सेव करते हैं। क्योंकि ऐसा क्यों करते हैं हम? क्योंकि हमें उतने नंबर्स याद नहीं होते हैं। अगर मान लो आपके मोबाइल में 1000 कॉन्टैक्ट रहेंगे तो आप 1000 कॉन्टैक्ट में से अगर राजू नाम के बंदे को अगर कॉल करने के लिए बताया आपको, तो नंबर डायरेक्टली आपको सर्च करोगे तो नहीं मिलेगा नंबर से। अगर वही नाम से अगर सर्च करोगे तो आपको मिलेगा। तो कुछ इस तरह से ही है कि हमारे जो A B C D E ये जो क्लास हैं, हमारे पांच क्लास है आईपी के, ठीक है, उसमें से दो क्लास हम यूज़ करते हैं जो कि पब्लिकली यूज़ करते हैं। तो अब ये पब्लिकली यूज़ कर रहे हैं हम आईपी एड्रेस ये और बी क्लास के, तो वो कहीं पे ना कहीं पे dns के तौर पे भी बाइंड है, ठीक है। तो ये सब कुछ आईना ने ऑलरेडी डिफाइन किया हुआ है। ये आईना डिफाइन करता है, ये क्लास, ये dns, ये सब कुछ, ठीक है, ये रजिस्टर पोर्ट, अनरजिस्टर पोर्ट, ये सब कुछ। तो अब हम हर एक अगर गूगल पे जाना है तो हम W W dot Google dot com हम टाइप करते हैं, तब जाके हम गूगल पे जाते हैं, ना कि हम गूगल का आईपी एड्रेस डालेंगे। या फेसबुक पे जाना है तो फेसबुक का हम dns नेम डालेंगे, ना कि हम आईपी डालेंगे, ठीक है। जो भी कुछ करते हैं हम नाम से सर्च करते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, domain name system, यानी कि नाम से हम सर्च कर रहे हैं। अब ये नाम किस तरह से वर्क करता है आगे हम देखने वाले हैं। अब मैं नेक्स्ट चलता हूँ F Q D N. F Q D N यानी कि fully qualified domain name, the complete domain name for a specific computer host on the internet. अब ये फुल्ली क्वालिफाइड domain नेम क्या करता है, यानी कि एक फुल पाथ होता है इसका, यानी कि क्वालिफाइड होता है। ऐसे नहीं कि face dot com, Facebook dot com, यानी कि H T T P S colon double slash W W dot Facebook dot com, यानी कि ये जो यू आर एल है ये पूरी फुल्ली यू आर एल है, ना कि हाफ, ठीक है। अब हम जब भी कोई गूगल पे जाते हैं तो फेसबुक डॉट कॉम इतना ही डालते हैं, ठीक है, fortigate डॉट कॉम इतना ही डालते हैं। तो उसके बाद हमें नेक्स्ट पेज में क्या आती है, फुल्ली क्वालिफाइड domain नेम का पेज ओपन होता है। जब हम क्लिक करते हैं तो फुल्ली क्वालिफाइड domain नेम हम इसे कहते हैं कि H T T P S colon double slash W W dot Facebook dot com, यानी कि ये जो पूरा यू आर एल है उसी को हम फुल्ली क्वालिफाइड domain नेम कहते हैं। तो ये फुल्ली क्वालिफाइड domain नेम ये स्पेसिफिक कहीं पे होस्ट को बाइंड किया होगा या कहीं पे पर्टिकुलर होस्ट के लिए वो असाइन किया रहेगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से होता है ये फुल्ली क्वालिफाइड domain नेम। अब इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि ये dns किस तरह से कॉन्फ़िगर करते हैं, DNS record क्या होते हैं, FortiGate में DNS server किस तरह से कॉन्फ़िगर करेंगे। dns तो हमने FortiGate में असाइन किया था, लेकिन वहाँ पे ऐसे किस कितने dns हम असाइन कर सकते हैं वो भी हम देखने वाले हैं, ठीक है। और हम server भी क्रिएट करेंगे, DNS server, जो कि विंडोज़ का रहेगा, विंडोज़ DNS server कहते हैं हम उसे, ठीक है। वो भी हम कॉन्फ़िगर करके देखते हैं वो किस तरह से वर्क करता है। लेकिन ये जो भी कुछ dns है ये 53 पोर्ट नंबर पे काम करता है, टीसीपी और यूडीपी पे। अब मैं नेक्स्ट चलता हूँ आगे, domain name system, ठीक है। अब एक एग्जांपल दे देता हूँ। मान लो मेरे पास एक यूज़र है, लैपटॉप लेके बैठा हुआ है। अब वो क्या चाहता है कि एक वेबसाइट पे जाना चाहता है W W dot V I T dot com, virtualinfratech dot com पे जाना चाहता है। तो अब वो क्या करेगा, अपना ब्राउज़र ऑन करेगा और वो उस ब्राउज़र में ये जो W W dot V I T dot com है वो डालेगा। तो वो ब्राउज़र की रिक्वेस्ट जो है इंटरनेट पे जाएगी, यानी कि पहले क्या करेगी, वो इसके पास जाएगी, जो आपका आईएसपी है, आईएसपी के पास जाएगी। और आईएसपी के पास जाने के बाद वो आईएसपी क्या करेगा, इसकी जो भी कुछ क्वेरी है वो आगे फॉरवर्ड करेगा। आगे फॉरवर्ड करेगा यानी कि ये जो लैपटॉप है इंटरनेट के साथ कनेक्ट है, इंटरनेट क्या कर रहा है, वी I T dot com को सर्च कर रहा है। अब ये सर्च किस तरह से करता है, इसकी जो रिक्वेस्ट है इंटरनेट से होके क्या करेगी, ये DNS server के पास जाएगी। अब DNS server के पास जाने के बाद DNS server में क्या-क्या होता है, रिकॉर्ड्स होते हैं अलग-अलग तरह के, ठीक है। अब ये जो W W dot V I T dot com है इसका ये record होता है। ये record का मतलब है कि एड्रेस, ठीक है। अब इसका एड्रेस यहाँ पे लिखा हुआ रहता है, मेंशन किया हुआ रहता है। अब यहाँ पे देखो ये record यहाँ पे मेंशन किया हुआ है और इसका आईपी एड्रेस one zero three dot sixty eight dot ten dot टू वन ज़ीरो एज ए मैंने कंसीडर किया है, ठीक है। अब ये जो आईपी एड्रेस है ये domain नेम से बाइंड है। अब क्या करेगा, अब DNS पास, DNS server के पास एक लैपटॉप की, एक बंदे की जो है इसकी जो रिक्वेस्ट है यहाँ पे DNS server के पास जा चुकी है। किस तरह से ये इंटरनेट पे गया, इंटरनेट पे जाने के बाद यहाँ पे अलग-अलग DNS server कनेक्टेड है, तो ये इंटरनेट पे जाने के बाद ये क्या करेगा, ये DNS server के पास इस तरह से इंटरनेट से रिक्वेस्ट जाएगी, ये सर्विस प्रोवाइडर से DNS server के पास रिक्वेस्ट जाएगी। DNS server क्या करेगा, इसको चेक करेगा कि इसकी होस्ट की एंट्री है या नहीं है। अगर DNS server ने बता दिया है कि भाई आपकी www.vit.com की जो है एंट्री मेरे पास है, बट आपको यहाँ पे जाना होगा, तो आप क्या करो, आगे नेक्स्ट server के पास जाओ जो कि आपका वेब server है। यहाँ पे कौन सा वेब server है, server है मेरा, ये www.vit.com वाला मेरा ये वेब server है। अब रिक्वेस्ट मेरी ये सब कुछ वेब server के पास आ चुकी है। वेब server क्या करेगा, यहाँ से प्रोसेस करेगा, डेटा को कलेक्ट करेगा। अब रिटर्न भी तो जाना पड़ेगा। अब देखो यहाँ से इसने नेम से आया था, यहाँ से नेम टाइप किया तो नेम से आ रहा है, नेम से आ रहा है, ये DNS के पास गया, DNS के पास इसका आईपी एड्रेस भी बाइंड है। ये आईपी से क्या किया इसने, आगे server को फॉरवर्ड कर दिया, यहाँ से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ली और ये क्या करेगा, आईपी से रिटर्न जाएगा इस तरह से, ठीक है, ये इस तरह से आईपी से रिटर्न जाएगा। अब इसका मतलब क्या हो गया, नेम, ये DNS नेम क्या करता है, नेम टू आईपी और आईपी टू नेम रिजॉल्व करता है। ये जो साइकिल है इस तरह से काम करता है DNS. अगर आपको किसी भी कंपनी में इंटरव्यू के लिए पूछा जाए या कुछ भी पूछा जाए, बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होता है कि DNS तो पता है उनको, अगर domain नेम तो पता है, Google dot com, Yahoo dot com, Facebook dot com, YouTube dot com, ये सब कुछ पता है, DNS नेम है ये, ये domain नेम है, लेकिन ये वर्क किस तरह से करता है, कहाँ से रिक्वेस्ट आती है, किस तरह से इसका फ्लो है, ये किसी को नहीं पता होता है, ठीक है। तो ये जो फ्रेशर बंदे होते हैं वहीं पे कंफ्यूजन होते रहते हैं। तो इसका ये भी कंफ्यूजन होता रहेगा कि भाई ठीक है DNS server होता कैसे है, तो वो प्रैक्टिकल में देखोगे आप कि DNS server किस तरह से कॉन्फ़िगर करते हैं। रैक में बड़े-बड़े सर्वर्स लगे हुए रहते हैं डेटा सेंटर के अंदर। अब ये DNS server कितने हैं हमारे वर्ल्ड में, ये भी तो आपको जानना जरूरी है। चलो आगे देखते हैं हम। तो यहाँ पे देखो, अब यहाँ तक जो हमारी प्रोसेस आई थी, ये रिटर्न किस तरह से हो रहा है और रिक्वेस्ट किस तरह से आ रही है, तो ये server के केस में अगर हम सोचेंगे तो यहाँ पे जोन होते हैं, एक फॉरवर्ड जोन होता है और एक रिवर्स जोन होता है। जब भी कोई क्लाइंट यहाँ से रिक्वेस्ट सेंड करता है तो फॉरवर्ड जोन क्या करता है, इस domain नेम को लेके आगे क्वेरी फॉरवर्ड करता है server के पास।
ठीक है, अब ये जो DNS server में दो record होते हैं, ये सॉरी जोन होते हैं, एक फॉरवर्ड जोन होता है, एक रिवर्स जोन होता है। जो भी कुछ क्लाइंट की रिक्वेस्ट आ रही है, फॉरवर्ड जोन के अंदर नेम टू आईपी के जो भी कुछ एंट्रीज हैं रहते हैं, और जो रिवर्स जोन है वहां पे आईपी टू नेम के रिक्वेस्ट यानी कि जो भी कुछ record हैं अपडेटेड होते हैं। ठीक है, अब ये जो फॉरवर्ड जोन के अंदर जो अपडेटेड record हैं, अगर मान लो www.vit.com ये फॉरवर्ड जोन के अंदर इसकी एंट्री है, ये जो एंट्री है ये फॉरवर्ड जोन के अंदर एंट्री है, तो ये server कहीं पे किसी और लोकेशन पे लगा हुआ है कुछ इस तरह से। तो ये फॉरवर्ड जोन क्या करेगा, इसका जो आईपी एड्रेस है वो निकाल के देगा कि भाई www.vit.com का आईपी एड्रेस ये है, ठीक है, समथिंग आईपी एड्रेस है ये कुछ तो। अब ये रिवर्स जोन क्या करेगा, उसी आईपी एड्रेस को लेके रिप्लाई करेगा इसको, या फिर ये आगे फॉरवर्ड करेगा ये होस्ट को जहां पे आपका server है, और यहां से server से डेटा कलेक्ट करके वो आगे रिप्लाई करेगा क्लाइंट को। ये जो साइकिल है घूम रहा है, ये जो साइकिल इस तरह से घूम रहा है, इस तरह से ही काम करता है। ये सब कुछ, ये जो पोर्ट नंबर है 53 से हो रहा है। अब ये पोर्ट नंबर यूडीपी और टीसीपी दोनों पे भी काम करता है। ठीक है, तो आई होप कि आपको ये समझ में आ रहा है। इसके अलावा भी अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करें। ठीक है, तो मैं नेक्स्ट और चलता हूँ। अब हम सोचेंगे कि यहाँ पे डीएनएस नेम क्या होता है, यानी कि किन किन तरह के डीएनएस होते हैं। अब देखो, आपने अगर गूगल की बात की, ये एक सर्च इंजन है, लेकिन जो डॉट लगाते हैं हम, सिर्फ डॉट, यहाँ पे डॉट लगा रहा हूं मैं, ये कुछ इस तरह से बड़ा कर देता हूं, ये डॉट लगा रहा हूं, डॉट यानी कि रूट है। ठीक है, आप जब भी कभी, आप जब भी कभी यहाँ पे www.google.com, com के अगर, अगर डॉट लगाओगे, वो जो डॉट से पहले आ रहा है कॉम आ रहा है, यानी कि क्या हो रहा है यहाँ पे www.google.com की बात अगर करेंगे, गूगल, ठीक है, यहाँ पे गूगल कर देता हूँ मैं और डॉट कॉम कर देता हूँ। ठीक है, अब ये डॉट कॉम कर दिया, कुछ इस तरह से आपका domain नेम होता है। लेकिन इसके आगे अगर यहाँ पे डॉट लगा दूं तो इसी को हम रूट कहते हैं। उसके पहले क्या आ रहा है, कॉम आ रहा है, यहाँ पे डॉट ओ आर जी आ सकता है। ये जो डॉट है यही तो रूट है।
ठीक है, रूट यानी कि मेन। इस तरह से रूट server कितने हैं हमारे, थर्टीन रूट सर्वर्स हैं। ठीक है, तेरह रूट सर्वर्स हैं। ये तेरह रूट server के अंदर आप सोचते होगे कि ये डेली बेसिस पे ये अपडेट होता है, इनके रेप्लिकास होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे गोडैडी से अगर किसी ने domain ले लिया तो वो रूट पे अपडेट होता है डायरेक्ट जाके, यानी कि एक DNS server से रेप्लिकेट हो रहा है दूसरे DNS server पे, दूसरे DNS server से रेप्लिकेशन हो रहा है, ये सिंक्रोनाइजेशन होते रहते हैं और ये रूट के पास टोटल इंफॉर्मेशन आ जाती है। ठीक है, तो कुछ इस तरह से हो रहा है। अगर फर्स्ट रिक्वेस्ट है, जो भी कुछ सर्च नहीं कर पा रहा है domain नेम को, तो ये रूट के पास जाके सर्च करता है। देखो अभी यहाँ पे डॉट के बाद हम आ रहे थे कॉम के पास, अब ये कॉम है, डॉट नेट है, ठीक है, यहाँ पे डॉट ओ आर जी है, डॉट जी ओ वी है, डॉट आई टी है, डॉट मी है रहेगा, यहाँ पे बहुत सारे रहते हैं अलग अलग, dot co dot in, dot O R G, ठीक है। अब यहाँ पे कॉमन है, ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट है, आईटीज है, यहाँ पे नेटवर्क है, तो ये सब कुछ है। ये इसी को हम क्या कहते हैं, टॉप लेवल domain कहते हैं और इसको हम रूट domain कहते हैं। तो ये top लो domain, top level domain के बाद हम क्या करेंगे, अब ये डॉट कॉम क्या हो गया मेरा, W W Google dot com, ये टॉप लेवल डॉट domain हो गया, डॉट कॉम, डॉट ये मेरा रूट बन गया, कॉम ये मेरा टॉप लेवल domain बन गया। अब उसके बाद जो ये गूगल आ रहा है, ये जो नाम आ रहा है, तो यहाँ पे इस तरह से Microsoft dot Microsoft dot Wikipedia dot Azure dot A W S dot G C P या फिर डॉट अमेजॉन डॉट fortigate, यहाँ पे जो भी कुछ आ रहे हैं, तो ये क्या है, सेकेंड लेवल domain है। अब सेकेंड लेवल domain के बाद, अब उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे सब डोमेन्स में भी आते हैं। अब सब डोमेन्स में क्या है, अब हम डब्ल्यू डब्ल्यू कर सकते हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट। अब यहाँ पे देखो, ये सबसे पहले कॉम, ये डॉट हो गया, ये तो रूट हो गया, उसके बाद कॉम हो गया, ये तो टॉप लेवल domain हो गया, यहाँ पे गूगल हो गया, ये सेकेंड लेवल domain हो गया, और ये डब्ल्यू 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 जो है ये सब domain कहते हैं हम इसको। इसको क्या कहते हैं, यहाँ पे सब domain कहते हैं। अब सब domain तो अलग-अलग तरह के होते हैं, हम mail dot Google dot com करते हैं, W W dot Google dot com करते हैं, F T P dot Google dot com करते हैं। यहाँ पे जो भी कुछ हम इस गूगल के आगे लगाएंगे वो हमारा रहेगा सब domain. ये माइक्रोसॉफ्ट के आगे लगाएंगे, हमारा हो गया सब domain. अब मान लो मैंने W W dot V I T dot com V I T virtualinfratech dot com अगर मैंने एक domain परचेस कर लिया, ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या हो गया, मेरा जो ये डॉट कॉम है ये मेरा बन गया टॉप लेवल domain, ये वी आई टी जो है ये मेरा बन गया सेकंड लेवल domain, और डब्ल्यू डब्ल्यू जो है ये मेरा बन गया सब domain. अब यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू की जगह पे यहाँ पे क्या कर सकता हूँ मैं, asset dot V I T dot com, यहाँ पे मैं support dot V I T dot com, mail dot V I T dot com, H R dot V I T dot com, ऐसे अलग अलग सब डोमेन्स मैं क्रिएट कर सकता हूँ एज पर मेरे कंपनी के रिक्वेस्ट के अनुसार या फिर मेरे माइंड के हिसाब से या मैं जो करना चाहता हूँ उस हिसाब से। ठीक है, ये सब कुछ हम कर रहे हैं। तो I hope कि ये जो आपको जो ट्री स्ट्रक्चर नजर आ रहा है यहाँ पे, ये समझ में आया होगा कि DNS server क्या होता है। ठीक है, अगर आपको कोई भी पूछेगा, अब मैं जितने देर से चिल्ला रहा हूं, आप इंटरव्यूअर को तो इतना तो explain नहीं कर पाओगे। आपको अगर इतना पूछेगा इंटरव्यूअर तो आपको बोलेगा कि रहने दे भाई, तुझे आता है, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन करता हूँ। ठीक है, यानी कि जो बंदे को क्वेश्चंस आता है या फिर वो डीपली देना चाहता है तो इंटरव्यूअर के पास इतना वक्त नहीं होता है, वो तभी के तभी समझ में आ जाता है कि ये बंदे को ये चीज़ की नॉलेज है, वो आगे पूछेगा ही नहीं, वो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाएगा जहां पे आप अटक रहे हो, जहां पे आप कंफ्यूजन हो। ठीक है, तो मैं आगे बढ़ता हूं कि ये समझ में आया रहेगा आपको, ये इतना ही है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। इससे पहले एच टी टी पी एस ये प्रोटोकॉल्स होते हैं, ठीक है, hyper text transfer protocol secure colon double slash, इसके तो हमने ये तो सीख लिया है, सिर्फ हम DNS के बारे में जानना चाहते हैं तो DNS के बारे में भी मैंने आपको explain किया है। अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ, तो अब यहाँ पे कुछ है DNS रिकॉर्ड्स। दोस्तों अभी हमने server की बात की, क्लाइंट की बात की, टॉप लेवल domain, सब domain, ठीक है, रूट domain या फिर रूट, ये सब कुछ हमने देखा है। लेकिन ये जो रिकॉर्ड्स होते हैं ये क्या होता है, ठीक है, अब ये किस तरह से काम करते हैं, आपको तो मैंने बता दिया था ये fully qualified domain name, the complete domain name for specific computer और होस्ट और the internet. ठीक है, अब ये record की बात करेंगे, ये record यानी कि एड्रेस है, ये ये stand for address, it indicates the IP address of a given domain. ये एड्रेस क्या करेगा, एक पर्टिकुलर लोकेशन पे हमें लेके जाएगा। ये record क्या करेगा, पर्टिकुलर लोकेशन पे हमें लेके जाएगा। ये यानी कि एड्रेस, अगर किसी भी बंदे का अगर एड्रेस पूछा जाए, राहुल का अगर मैं एड्रेस पूछ रहा हूं तो वो क्या करेगा, मुझे फ्लैट नंबर या फिर बिल्डिंग नंबर या फिर रोड, नियर बाय लोकेशन, ये सब कुछ मुझे मेंशन करके एड्रेस देगा।
ठीक है, ये record, ये record यानी कि एड्रेस मुझे क्या कर रहा है, आईपी एड्रेस को लेके मुझे domain नेम के पास लेके जा रहा है। तो कुछ इस तरह से काम करता है। अब यहाँ पे फोर टाइम ये है, अब यहाँ पे ये फोर टाइम ये का मतलब क्या हो गया, इसका मतलब है जैसे आईपी वर्जन फोर में हम ये record का इस्तेमाल कर रहे हैं, वैसे ही आईपी वर्जन सिक्स का अगर ये record अगर फाइंड आउट करना है तो हम फोर टाइम ये ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे CNAME record is a type of DNS record that maps an alias name to a true or canonical domain name. CNAME यानी कि क्या है, कैनोनिकल domain नेम, यानी कि अब जैसे virtualinfratech.com है मेरा, अब मैं सोच रहा हूं कि यार नाम तो बहुत बड़ा हो रहा है virtualinfratech.com, उसका शॉर्टकट कर देता हूं मैं vit.com कर देंगे और उसका मैं CNAME बना के रख देता हूं। अगर ये CNAME से vit.com अगर मुझे सर्च करेंगे कोई, तो मैं कहाँ पे जाऊंगा, virtualinfratech.com पे जाऊंगा। तो कुछ इस तरह से ये CNAME का यूज होता है। ठीक है, उसके बाद आ जाएंगे हम MS record, MX record, sorry MX record क्या है, मेल एक्सचेंज। अब हम ईमेल का कंसेप्ट जब लेके आएंगे तभी हमारे पास MX record हमें अपडेट करना होता है, वो रीडायरेक्ट करता है server की ओर। MX record जब अपडेट करते हैं हम server की ऊपर, तो ये क्या करेगा, जब भी कोई मेल है वो मेल क्या करेगा, रीडायरेक्ट करेगा server की ओर। ये मेल रीडायरेक्ट करेगा server की ओर और वहां पे अलग-अलग रिकॉर्ड्स रहेंगे हमारे server के अनुसार। ठीक है, तो कुछ ये मेल एक्सचेंज के लिए हम यूज करते हैं। Text record, text record TXT record भी हम इसे कहते हैं। ठीक है, अब ये record क्या करता है, ये record ये ईमेल की जो भी कुछ सिक्योरिटी है इसका वेरीफाई करने का, verify domain ownership and to ensure email security, कि यही जो टेक्स्ट record है, ये टेक्स्ट record ये सिक्योरिटी पर्पस हम इस्तेमाल करते हैं कि अगर मान लो टेक्स्ट record नहीं रहेगा तो हमारे मेल्स क्या होंगे पता है आपको, स्पैम में जाएंगे अगर हमारा टेक्स्ट record ठीक से वर्क नहीं कर रहा है तो। तो कुछ इस तरह से अलग-अलग प्रॉब्लम्स भी आते हैं और ये टेक्स्ट record के बगैर आपका ईमेल server सिक्योर भी नहीं है।
ये MX और text record, SPF record, DKIM record, ये सब जो रिकॉर्ड्स हैं ये ईमेल्स में यूज होते हैं। अब हम एनएस record की बात करेंगे। एनएस record यानी कि Name server का record है। अब मान लो यहाँ पे मैं एक फॉर एग्जांपल दे देता हूँ आपको एनएस record का। अगर मान लो आपने domain परचेस किया है गोडैडी से या फिर डेली रेजर से या फिर बिग रॉक से या फिर माइक्रोसॉफ्ट से, एजूर से या फिर किसी भी server से, सर्विस प्रोवाइडर से आपने ये क्या किया है, गोडैडी से या किसी भी सर्विस प्रोवाइडर से आपने domain नेम परचेस किया है। अब domain नेम परचेस करने के बाद आप सोच रहे हो कि वहाँ पे आपके DNS record रहेंगे सब कुछ, आपने जब domain नेम परचेस किया है तो वो DNS record अगर मान लो गोडैडी के पास है, लेकिन आप चाहते हो कि आपके जितने भी DNS record हैं वो सब कुछ DNS record मैं AWS पे मैनेज करना चाहता हूँ, मुझे बार-बार वहाँ पे जाना प्रॉब्लमेटिक हो रहा है, ठीक है, कहाँ पे जाना, गोडैडी पे जाना, बार-बार मुझे प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं क्या करूँगा, इसके जो Name server जो है वहाँ के जो रिकॉर्ड्स हैं वो रिकॉर्ड्स मैं क्या करूँगा, AWS के यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दूंगा। अब AWS के चार record है और DNS के दो record है, तो ये दो record हटा के मैं यहाँ पे क्या करूँगा, चार record डाल दूंगा जो कि Name server के रहेंगे। अब रिक्वेस्ट किस तरह से होगी, यानी कि जो भी कुछ मैं मैनेज कर रहा था, ये record, DNS record या फिर MX record, TXT record, ये जो भी कुछ मैं ये गोडैडी पे मैनेज कर रहा था, अब मैं कहाँ पे करूँगा, ये AWS पे मैनेज करूँगा ये सब कुछ record. यानी कि मेरे जितने भी हिटिंग्स होंगे, जितने भी लॉग्स होंगे या जो भी कुछ रहेगा वो डायरेक्ट क्या होगा, ये गोडैडी के पास जाएगा, ऐसे वो सर्च करेगा domain नेम, गोडैडी के उसके record में पता चलेगा कि वहाँ पे आगे फॉरवर्ड किया है, Name server वहाँ पे असाइन किया है, और ये सब कुछ फॉरवर्ड करने के बाद ये AWS में record होंगे यहाँ पे, और इस तरह से ये वर्क करेगा। ये हो गया Name server की बात। अब ये PTR record, ठीक है, अब ये PTR record क्या करता है, ये जो server है यहाँ पे हमने जो देखा था, यहाँ पे रिप्लाई जो आ रहा था इसका रिटर्न में नेम टू आईपी तो जा रहा था फॉरवर्ड जोन से, रिवर्स जोन में क्या होता है, PTR रिकॉर्ड्स होते हैं, ठीक है, वो पॉइंट आउट किया हुआ रहता है। फॉरवर्ड जोन से क्या होता है, रिवर्स आने के लिए पॉइंट आउट किया हुआ रहता है नेम टू आईपी और आईपी टू नेम।
ठीक है, अब ये नेम टू आईपी यहाँ से ऐसे जा रही है। अब रिटर्न भी आने के लिए तो मुझे record करना पड़ेगा ना, यहाँ पे record ऐड करने पड़ेंगे। वो जो record होता है वो रिवर्स record के लिए यूज होता है, पीटीआर record. तो आई होप कि आपको ये record समझ में आए हैं। ये आपको मैं जोन्स पता कर दिया हूँ। यहाँ पे DNS server में root domain, top level domain, second domain और सब domain भी आपको समझ में आया है। ठीक है, तो ये जो domain है ये हमारे कितने domain है, तो थर्टीन domain है, तेरह domain है हमारे पास। यहाँ पे अगर मैं काउंट करूंगा तो कुछ इस तरह से इतने सारे ये domain है हमारे। ये domain Name server है, रूट domain server है, ये अलग-अलग जगह पे लोकेट किए हुए हैं। ठीक है, अब ये इनको मैनेज कौन करता है, तो आईना मैनेज करती है। इंटरनेट असाइन नंबर अथॉरिटी जो ऑर्गेनाइजेशन है ये इनको मैनेज करती है। ठीक है, तो अब domain नेम के बारे में आपको अगर किसी ने भी पूछा कि किस पोर्ट पे काम करता है, किन किन कौन कौन से रिकॉर्ड्स हैं, क्या क्या रिकॉर्ड्स काम करते हैं, domain नेम की जो साइकिल है वो किस तरह से वर्क करती है, रिक्वेस्ट किस तरह से जाती है, रिटर्न में किस तरह से आती है, ये सब कुछ आपको थेरोटिकल तो पता चल चुका है। लेकिन थेरोटिकल सुनने में अच्छा नहीं लगता ना। अगर आप कोई मूवी देखने के लिए जा रहे हो और आपको कोई किसी ने स्टोरी बता दी कि कुछ इस तरह से स्टोरी हुई है, तो आपका मन करता है कि जाके मैं मूवी देख लूं। स्टोरी तो बहुत ही अच्छी नजर आ रही है, लेकिन उसके एक्शंस या बैकग्राउंड म्यूजिक या फिर वो जो भी कुछ इमोशंस, ये सब कुछ हो रहा है, ये तो आपको दिखेगा नहीं ना स्टोरी के अंदर। बैकग्राउंड म्यूजिक सुनना है तो आपको स्टोरी में क्या म्यूजिक सुनाई देगा? नहीं देगा। आपका अगर फ्रेंड आपको स्टोरी बता रहा है तो म्यूजिक तो नहीं रहेगा ना। तो आप क्या सोचते हो, जाके मुझे देखना चाहिए कि मूवी कैसी है, तो तब जाके आप वो मूवी देखोगे। ठीक है, कुछ उस तरह से ही मैं बता रहा हूं कि आपको ये जो DNS server है ये तो आपने थेरोटिकल पढ़ लिया है, लेकिन इसको प्रैक्टिकल भी तो आपको करना आना चाहिए। जब प्रैक्टिकल और थेरोटिकल मिल बैठेंगे तो क्या होगा, आपके दिमाग में सब कुछ छा जाएगा। ठीक है, तो कुछ इस तरह से है DNS server. अब आगे हम देखने वाले हैं कि how to configure FortiGate firewall DNS server. अब ये FortiGate फायरवॉल में हम DNS server एक कॉन्फ़िगर करके देखने वाले हैं। उसके बाद हम server में भी Windows server 2012 में या फिर 16 में या फिर 19 में जो भी मुझे server मिलेगा उस server में मैं आपको कॉन्फ़िगर करके बताऊंगा। ये सब कुछ रियल सिनारियो है, आपको यहीं पे कहीं पे हिडन या फिर किसी जगह पे मैं स्टॉप करके वीडियो को या फिर एडिट करके कट करके ऐसे कुछ भी नहीं बता रहा हूँ। आपको पूरी जितनी भी इंफॉर्मेशन है मैं जहाँ से स्टार्ट से लेके एंड तक आपको बता रहा हूँ, ठीक है। मुझे नहीं लग रहा है कि आपको इसमें कुछ समझने वाली बात है या फिर ना समझने वाली बात है। तो I hope कि आपको ये सब कुछ समझ में आया है कि DNS server क्या होता है, किस तरह से होता है। तो इसका प्रैक्टिकल हम अगले लेक्चर में करेंगे। और ये वीडियो ट्यूटोरियल को फुल्ली देखने के लिए मुझसे कांटेक्ट करें, मेरा नंबर ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। तो गाइज ये वीडियो को हमारे शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, ठीक है। तो मैं यहीं पे स्टॉप करता हूँ, अलविदा लेता हूँ, मिलते हैं अगले लेक्चर में। Bye bye.